Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में ADO एग्ज़ाम से संबंधित ग्रामीण विकास सब्जेक्ट के लिए एमसीक्यू का सीरीज का तीसरा वीडियो लेकर आए हैं। इससे पहले दो वीडियो अपलोड हो गए हैं, इसमें मनरेगा और इससे पहले आईआरडीपी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। इसमें आज का वीडियो हमारा टॉपिक रखा गया है NRLM, इसी से संबंधित एमसीक्यू होगा और इसमें डिटेल के साथ बताया जाएगा। यह एमसीक्यू आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसमें आठ से दस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें ग्रामीण विकास और इसमें आपका आजीविका दोनों पार्ट जो आपके दिए हुए हैं, सब्जेक्ट दोनों दिए हैं, उस दोनों सब्जेक्ट में इससे आठ से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार से आप एक टॉपिक पढ़कर दो सब्जेक्ट कल कवर कर सकते हैं। इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन चालू कर लीजिए ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त हो सके। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन NRLM कब शुरू किया गया था? इसमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है दो अक्टूबर 2011 को, दूसरा ऑप्शन दिया है तीन जून 2011 को, तीसरा ऑप्शन दिया है पाँच जुलाई 2010 को, चौथा ऑप्शन दिया है पाँच अक्टूबर 2005 को। इसका सही आंसर हो जाएगा तीन जून 2011 को। इसमें NRLM की शुरुआत तीन जून 2011 को की गई थी। इसमें दो योजना जो पहले चल रहे थे, इसमें आईआरडीपी जो चल रहा था, उसके बाद स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो चल रहे थे, उसी को मर्ज करके तीन जून 2011 को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन NRLM की शुरुआत की गई है। दूसरा क्वेश्चन है, NRLM के अंतर्गत किस योजना को पुनर्गठित कर सम्मिलित किया गया है? इसमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, दूसरा दिया है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, तीसरा दिया है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, चौथा दिया इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। इसे ही जो 1999 में बनाए गए थे स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इसी को आगे नाम परिवर्तित कर NRLM बनाया गया है। इसमें कुछ कमियां आ गई थी, उसी को दूर करके NRLM बनाया गया है। इसमें NRLM 2011 को बनाया गया है, आप इसमें ध्यान रखेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन NRLM के लिए कौन सा कथन असत्य है? आपको असत्य कथन बताना है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है महिलाओं को सामाजिक रूप से सुदृढ़ बनाना, दूसरा ऑप्शन है निर्धन महिलाओं को स्व सहायता समूह से जोड़ना, तीसरा ऑप्शन है आवश्यक ऋण देना, चौथा ऑप्शन है कृषि उत्पादन एवं उत्पादकता को बढ़ाने में सेवा देना। इसमें कौन सा असत्य है यह पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौथा नंबर, इसमें कृषि उत्पादकता एवं उत्पादन के बढ़ाने के लिए सेवा देना या कृषि के लिए संबंधित सेवा इसमें नहीं दी जाती है।
इसके बाद चौथा क्वेश्चन देख लेते हैं, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किन समस्याओं को दूर करने के लिए इसमें NRLM बनाए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है स्व सहायता समूह का असमान गठन, दूसरा दिया है आवंटन आधारित कार्य, तीसरा दिया है कार्यक्रम का कार्यान्वयन अच्छे से ना होना, चौथा दिया है उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं, स्व सहायता समूह का असमान गठन। इसमें स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में स्व सहायता समूह जो बनाए जाते थे 10 से 20 सदस्य जिसके होते थे, उसमें से अलग अलग सदस्य होते थे, अलग अलग काम करने वाले। इसके बाद दूसरा ऑप्शन दिया है आवंटन आधारित कार्य। इसमें आवंटन आधारित का मतलब है इसमें जो प्रबंधन जो संचालन करते थे वही इसके लिए आवंटन कर देते थे, जो भी कार्य करवाने हैं वही, इसमें मांग आधारित कार्य नहीं होते थे इस प्रकार से। इसके बाद तीसरा ऑप्शन दिया है कार्यक्रम का क्रियान्वयन अच्छे तरीके से ना होना, यह भी इसके लिए समस्या थी। इन सभी समस्या को दूर करके NRLM बनाया गया है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत केंद्र और राज्य का वित्त पोषण कितना रखा गया। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है साठ चालीस, दूसरा ऑप्शन है पचहत्तर पच्चीस, तीसरा ऑप्शन है अस्सी उनतीस, चौथा ऑप्शन है पचास पचास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साठ और चालीस। इससे पहले हम आईआरडीपी के लिए देखे थे तो कितना था, पचास पचास था। इसके बाद स्वर्ण जयंती में हम देखे थे तो पचहत्तर पच्चीस था। ये तीनों आपको याद रखना है। इसमें NRLM में साठ और चालीस रखा गया है, इसी को चेंज करके आपको NRLM बनाया गया है। तो इसमें आप ध्यान रखेंगे साठ और चालीस से केंद्र और राज्य का वित्त पोषण। इसके बाद छठवां क्वेश्चन है, NRLM के लिए किस विधि संस्था का समर्थन प्राप्त है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा, दूसरा है विश्व बैंक, तीसरा है संयुक्त राष्ट्र संघ, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विश्व बैंक से इन्हें अनुदान प्राप्त है। इसके बाद सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं, इस राज्य में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को क्या नाम से जाना जाता है। छत्तीसगढ़ राज्य में भी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन चल रहा है, उसका नाम क्या रखा गया। इसका फर्स्ट ऑप्शन है किसान, दूसरा ऑप्शन है बिहान, तीसरा ऑप्शन है मितान या चौथा ऑप्शन है मनरेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इसमें बिहान, दूसरा ऑप्शन इसका सही है। इसमें भारत में भी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन संचालित है जो वो छत्तीसगढ़ में भी चल रहा है और उसे बिहान नाम से जाना जाता है। इसके बाद आठवां क्वेश्चन देख लेते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य में ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान की शुरुआत कब की गई थी। इसमें छत्तीसगढ़ राज्य में पूछा है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है 2011 में, दूसरा ऑप्शन है 2013 में, तीसरा ऑप्शन है 2015, इसके बाद चौथा ऑप्शन है 2019 में। तो इसमें भारत में आपको पता है कि 2011 में चालू किया गया था, छत्तीसगढ़ में 2013 में चालू किया गया है। इसके बाद नौवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत परिक्रामी निधि में कितना पैसा दिया जाता है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है दस हज़ार, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह हज़ार, तीसरा ऑप्शन है बीस हज़ार या तीस हज़ार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इसमें पंद्रह हज़ार। इसमें पंद्रह हज़ार मैक्सिमम राशि दी जाती है।
या अनुदान के रूप में दी जाती है। इसमें कोई भी ऋण आपको चुकाने नहीं होते हैं। इसमें सौ सहायता को दी जाती है। इसके बाद दसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका के अंतर्गत सामुदायिक निवेश निधि कितनी दी जाती है? इसमें फर्स्ट ऑप्शन है साठ से पचहत्तर हज़ार, दूसरा ऑप्शन है तीस से चालीस हज़ार, तीसरा ऑप्शन है बीस से तीस हज़ार, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साठ से पचहत्तर हज़ार। इसमें सामुदायिक निवेश निधि में साठ से पचहत्तर हज़ार दी जाती है और यह निधि आपको ऋण के रूप में दी जाती है, इसे आपको ऋण के रूप में लौटाना होता है। और जो चक्रीय निधि आपने पढ़े इससे पहले, उसे आपको अनुदान अनुदान के रूप में दी जाती है, उसे आपको लौटाना नहीं होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्यारहवां नंबर। इसमें राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत कौन सी निधि ऋण के रूप में दी जाती है? यही आपको पहले बताया गया है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है परिक्रमी निधि, दूसरा है सामुदायिक निधि निवेश निधि, या तीसरा ऑप्शन है वन और दो दोनों, या चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आपको कमेंट में बताने हैं। इस प्रकार से आज हम NRLM के लिए टोटल 11 एमसीक्यू देखें जो एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इसको नोट कर लीजिए, इसमें एग्जाम में संभावित इससे प्रश्न आ सकते हैं। इसमें आपको नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक पर मिलने वाले हैं, जो आपको अपलोड आठ बजे रात को कर दिया जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इससे संबंधित एमसीक्यू आठ बजे आपको रात को अपलोड हो जाएंगे। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर आपको ऑन करने हैं, तभी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त हो सकेंगे। इस वीडियो में इतना ही। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।